प्रेंड वेल्कम तो माइ चैनल फ्रेंड्स आजम सिखेंगे बहुत ही प्यारा बहुत ही खुबशूरत और 6 रों का यह डिजाइन पैटर्न इसे आप जैन स्वेटर लेडिस्वेटर बच्चक स्वेटर किसी भी प्रोजेक्ट में बनाएए और यह यूटूब पर पहली बार यह डिजाइन हम लेकर आया है तो चलिए जल्दी से डिजाइन हम और आप बनाते हैं उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पर पहली बार आया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बगल में बेल आइकन की घंटी है उससे प नेस्ट वीडियो आपको तुरंद प्राप्थ हो सके तो देखिए फ्रेंड सी यह फॉस्ट रो है यहां यह थ्री के मल्टिपल बनेगा तो प्लस टू फंदे आपको साइड का डिश्टिच लेने हैं तो फॉस्ट फंदा हम स्लिप करेंगे आप देखिए यह वान टू थ्री ंड नेगी फंदों में डिजाइन बनेखा तो यहां बीच में हम यह मैं स्ली। को Да लेंगे और में से हम मलें लेंगे थिक फिर देखिए हम यहां से तोड़ा सा लूप को आएसे लूज या फिर यह second hole से हम यहां से side से हम दूसरा loop ले लेंगे और फिर यह third यहां से हम देखे यहां बीच से हम यह तीसरा loop ले लेंगे देखिए यह three three loops हमने ले लिए है one two three अब आपको क्या करना है धागा आगे करेंगे और यह three फंदों का one कर देंगे देखिए एक साथ है से बुनाई कर देंगे three का one करेंगे इसे तो देखिए हमारे यह two three फंदे से five फंदे होगे one side का आड़ेश्टी चाहिए देखिए one side का आड़ेश्टी चाहिए one two three three loop लिये हैं आए देखिए वा और्ट टू यह फाइफ फंदे हमारे हो गए अब यहीं रिपीट करेंगे देखिए फ्टी फंदे में डिजाइन बनाएंगे यहां से हम देखिये यहां बीच से हम वन लूप लेंगे यहां से फिर यहां से हम सेक Beim second लेंगे और यहां से देखिए फिर हम थर्ड लूप लेंगे ऐसे ले लेंगे फिर धागा को आगे करेंगे और यह 3 का 1 करेंगे देखिए यहां पर यह 3 का 1 करेंगे तो यह हमारे 5 फंदे हो गए तो फ्रण देखिए यहां से हम 1 लूप लेंगे बगल से हम यहां से 1 लूप लेंगे फिर इसके बगल से 2 फंदे की बगल से हम 2 लूप लेंगे और ये 3rd फंदे की बगल से हम 3rd लूप ले लेंगे और फिर धागा को आगे करेंगे और ये 3 का 1 करेंगे दिखें हाँ पर ये 3 का 1 कर देंगे हाँ पर अब देखें यहाँ से हम साइड से अब यहाँ से हम 1 लूप लेंगे यहाँ से बगल से फिर देखें इस 2nd फंदे की बगल से हम 2nd लूप लेंगे 3rd फंदे की बगल से हम 3rd लूप लेंगे और इसके बाद धागा आगे करेंगे और ये थ्री फंदो का देखिए एक साथ ऐसे ले लेंगे ऐसे थ्री फंदो का वन कर देंगे यहां यह देखिए फिर इसके बाद देखिए यहां से हम वन लूप लेंगे देखिए बगल से वन लूप लिया फिर यहां से सेकेंड फंदे की बगल से सेकेंड लूप लिया थर्ड फंदे की बगल से हम थर्ड लूप लेंगे और फिर धागा आगे करेंगे और यह थ्री फंदो का वन करेंगे ऐसे और इस साइड का या डिस्टिच है इसको हम देखे सीधा बुन लेंगे तो यह रोवन कंप्लीट हो गया फ्रेंड्स अब देखिए सेकेंड रो है बैक साइड इसको ध्यान से देखिएगा फश फंदा हम स्लिप कर लेते हैं आप सनली या आप चाहें तो बुन भी सकते ह दागा पीछे ले जाएंगे अब देखिए जो हमने वन फंदा यह बुना था ना इसको हम सीधा बुनेंगे और यह सेकेंड फंदा भी हम सीधा बुनेंगे और इसके बाद जो है देखे धागा आगे करेंगे टू फंदा हम सीधा बुनने के बाद ये थ्री लूप्स जो है इन्हीं हम स्लिप कर लेंगे फिर धागा पीछे ले जाएंगे तो देखे यहाँ पर ये थ्री लूप्स हैं और ये टू फंदे हैं तो पहले हम 2 फंदों को सीधा बनेंगे. देखे 1, 2, 2 फंदा सीधा बनेंगे, धागा आगे लाएंगे और ये 3 लूप्स हम स्लिप कर लेंगे. धागा पीछे ले जाएंगे, आप देखे ये 3 लूप्स हैं और ये 2 फंदे हैं, ठीक न? इन टू फंदों को हम सीधा बुनेंगे वान कि तू दागा आगे और ये थ्री लूप्स हम स्लिप करेंगे दागा पीछे देखे थ्री लूप्स सीधर और ये आगे हमारे टू फंदे हैं इन्हें हम सीधा पले बुनेंगे वान कि तू दागा आगे ये थ्री लूप्स हम स्ल करेंगे देखे यह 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 टू फंदे पले हम बुनाई करेंगे देखे वान को तू धागा आगे थ्री लूपस स्लिप करेंगे धागा पीछे देखे वान टू, धागा आगे, थ्री लूप्स हम स्लिप करेंगे, वन फंदा, साइड का अडिस्टी छे, इसे हम सिधा भूनेंगे, तो फ्रेंट देखे, ये डिजाइन पैटरन का थर्ड रो देखे, इसको ध्यान से देखेगा, फर्स्ट फंदा स्लिप करेंगे, देखे, वान, टू, ये जो थ्री फंद यान, इने देखे, बैक साइड से, इस तरीके से, थ्री का वन करेंगे, धागा आगे लाएंगे, टू फंदा उल्टा, धागा पीछे, वान, टू, थ्री, देखे, थ्री लूप्स का हम, वन करेंगे, और धागा आगे, टू फंदा उल्टा, धागा पी 3 3 फंदो कउवन करेंगे दागा आगे धागा पीछे 3 3 3, 3 फंदों का 1 करेंगे, धागा आगे 2 फंदा उल्टा, धागा पीछे 1, 2, 3, 3 फंदों का 1 करेंगे, धागा आगे 2 फंदा उल्टा, धागा पीछे 1, 2, 3, 3 फंदों का 1 करेंगे, धागा आगे 2 फंदा उल्टा, धागा पीछे इसे सीधा बुनेंगे, तो फ्रेंड से मारा ये देखिए थार्ड रो कम्प्लीट हो गया डिजाइन पाइटन का अब ये फोर रो है रॉंग साइड बैक साइड फर्स्ट फंदा स्लिप करेंगे धागा पीछे टू फंदा सीधा वन फंदा उल्टा दागा पीछे टू फंदा सीधा दागा आगे वन फंदा उल्टा दागा पीछे टू फंदा सीधा दागा आगे वन फंदा उल्टा दागा पीछे टू फंदा सीधा दागा आगे वन फंदा उल्टा दागा पीछे टू फंदा सीधा धागा आगे वन फंदा उल्टा वन साइड का एडिस्टी छे इसे उल्टा बुनेंगे तो यह हमारा जो है देखिए फोर रोग कम्प्लेट हो गया है आप देखिए यह फिप्थरो है रैड साइड फर्ष्ट फंदा स्लिप करेंगे वन फंदा सीधा धागा आगे तू फंदा उल्टा देखिए जो सीधा उस पांच विल सलाई रैड साइड तू फंदा उल्टा वन फंदा सीधा धागा आगे तू फंदा उल्टा वन फंदा सीधा धागा आगे तू फंदा उल्टा दागा पीछे वन फंदा सीधा धागा आगे तू फंदा उल्टा दागा पीछे वन फंदा सीधा तो यह फिप्थ देखिए कितने खुब्सूरत डिजाइन बनकर आ रहे है अब यह सीक्स रो है रॉंग साइड तो फ़र्ष फंदा स्लिप करके पूरी शलाई को हमको उल्टा-उल्टा ऐसे बुन देना देखिए इस तरीके से आप जो छटी सलाई है उसको उल्टा-उल्टा बुनेंगे क्योंकि यह डिजाइन जो है सिक्स रो का है तो देखिए तो देखिए वन से लेके सिक्स रो में डिजाइन पैटरन ऐसे बन कर आया है इसी को जब आप रिपीट करते जाएंगे तो पूरी डिजाइन देखिए फ्रेंस इस तरीके से बन कर आएगी तो इसे बनाए अगर आपको डिजाइन अच्छी लगी हो मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा तो प्लीज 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 वीडियो को लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धने बाद मिलते हैं नेस्ट डिजाइन के साथ नेस्ट वीडियो थैंक यू बाइबाइ